भारतीय मूल की अमेरिकी साइंटिस्ट Sunita Williams एक आठ दिन के स्पेस मिशन पर गई थी। इनके साथ इस मिशन पर बैरी विलमोर भी साथ में गए हुए थे। नासा ने ये मिशन लॉन्च किया था। ये मिशन केवल आठ दिन का था, पर स्पेस में जाने के बाद इनका जो स्पेसक्राफ्ट था स्टार लाइनर, वो उसमें कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आने के वजह से ये स्पेस में ही फंस के रह गई। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि स्पेस में फंसने के बाद वहाँ की क्या स्थिति है, Sunita Williams आखिर स्पेस में फंस गई हैं तो उनके वापस आने के क्या चांसेस हैं, इस पे पूरा डिटेल में हम लोग आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो नासा ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था आठ दिनों के लिए, जिसमें Sunita Williams के साथ में बैरी विलमोर साहब भी गए थे। ये दोनों एक ही साथ मिशन पे गई थी। On June 16, 2022, NASA confirmed that CFT would be a two person mission consisting of Wilmore and Williams. यानी नासा ने इसका प्रोग्राम 2022 में ही बना लिया था। 16 जून 2022 को ही अनाउंसमेंट हो गया था कि एक जो है स्पेसक्राफ्ट भेजा जाएगा स्टार लाइनर, जिसमें दो लोग होंगे, Sunita Williams और Barry Wilmore. On June 5, 2024, 5 जून को Sunita Williams became the first women to fly on a flight test. Sunita Williams पहली महिला पायलट बन गई फ्लाइट टेस्ट को फ्लाई करने वाली, उड़ाने वाली, उसका कैप्टन बनने वाली। Test and orbital spacecraft when the Starliner launched to orbit with Williams as the spacecraft pilot. यानी कि स्पेसक्राफ्ट के पायलट बनने वाली Sunita Williams पहली महिला बन गई। अब इसके बारे में आगे देखते हैं, what is orbital spacecraft. Orbital spacecraft क्या होता है? तो ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट ये होता है कि ये अर्थ के एक ऑर्बिट को पकड़ करके और उसके चारों तरफ क्या होते रहेगा, घूमते रहेगा कंटिन्यूअसली, तो उसको हम लोग ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट कहते हैं। और उसी में जा करके इन लोगों को रिसर्च करना था। Space space flight in which a spacecraft is placed on a trajectory where it could remain in a space for at least one orbit. ये किसी एक ऑर्बिट को पकड़ के उसी के चारों तरफ क्या होते रहेगा, घूमते रहेगा, तो उसी को हम लोग कहते हैं ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट कहते हैं। उसके बाद है स्टार लाइनर। स्टार लाइन जिस स्पेसक्राफ्ट से Sunita Williams को भेजा गया था वो किस कंपनी ने बनाया था? बोइंग। ये वही कंपनी है जो कि जहाज बनाती है और पिछले जो है चार पांच सालों में बोइंग के कई सारे जहाजों की दुर्घटना का जो है न्यूज आते रहता है और इसके लिए बहुत सारे देशों ने बोइंग के जहाज को रिजेक्ट भी कर दिया था। लेकिन जिस स्पेसक्राफ्ट से, जिस ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट से Sunita Williams और बैरी विलमोर गए थे, वो स्पेसक्राफ्ट भी बोइंग ने ही बनाई थी। अब सोच लीजिए कि ये पहले से इसका रिपोर्ट इतना खराब है और इसने एक स्पेसक्राफ्ट बना दिया और ये एक टेस्ट स्पेसक्राफ्ट था, केवल टेस्टिंग के लिए भेजा गया था और उसमें इतने इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट को भेजना रिस्की तो था ही, और आगे चल के ये रिस्क सामने भी आया कि उसके ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट में, स्टार लाइनर में टेक्निकल प्रॉब्लम्स भी आ गए और उसके वजह से Sunita Williams और बैरी विल्मोर स्पेस में ही फंस गए हैं। अगर बात करें हम लोग स्पेसक्राफ्ट का, तो बोइंग बोइंग के अलावा स्पेसएक्स यानी कि एलॉन मस्क एलॉन मस्क की जो कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है स्पेसएक्स, वो भी बनाती है। इससे पहले केवल वही जाता था, लेकिन अब बोइंग ने भी अपना स्पेसक्राफ्ट भेज दिया Sunita Williams और बैरी विल्मोर के साथ में, पर कहीं ना कहीं टेक्निकल प्रॉब्लम्स आए हैं। आगे देखिए क्या होता है। Private companies that makes Starliner, तो दो प्राइवेट कंपनियां हैं, एक बोइंग हो गया और दूसरा स्पेसएक्स हो गई, इलॉन मस्क साहब की company. Will she come back safely और नॉट? अब सवाल यही है कि Sunita Williams स्पेस में फंस गई हैं, तो क्या वो सेफ्टी के साथ वापस आ सकती हैं या नहीं आ सकती हैं? तो इसका जवाब है कि वो अभी स्पेस में बिल्कुल सुरक्षित रूप से हैं। स्पेस में बना हुआ nasa का जो स्पेस स्टेशन है वहां पे ये अभी वहां जाकर के वहां रिसर्च कर रही है वहां के टीम के साथ में। ऐसा नहीं है कि इनका एक ऐसा हम लोग सोच रहे हैं कि इनका स्पेस क्राफ्ट खराब हो गया तो रास्ते में कहीं फंस गए हैं, ऐसा नहीं है। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आए थे जिसके वजह से वहाँ के स्पेस स्टेशन में ही रुकना पड़ा इनको। हालांकि वहाँ रुकने का इन लोग का कोई मिशन नहीं था, लेकिन टेक्निकल प्रॉब्लम आने की वजह से वहाँ Sunita Williams और बैरी विल्मोर को वहीं की टीम के साथ रुकना पड़ा। जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, जो आपका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, वो उसके बारे में अगर आप लोग जान लीजिए कि वहाँ सिक्स स्लीपिंग क्वार्टर, जो स्पेस स्टेशन है वो ऐसा नहीं है कि मतलब ऐसे ही केवल हवा में उड़ रहा है, वो एक तरीके से हवा में उड़ता हुआ बहुत बड़ा रिसर्च सेंटर है। उसमें क्या क्या है, छह स्लीपिंग क्वार्टर है, सोने के लिए छह बड़े बड़े क्वार्टर्स बने हुए हैं। उसके बाद टू बाथरूम्स, एक जिम है। वहाँ जिम होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि स्पेस में ग्रेविटी के डिफरेंस की वजह से मास में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव होते रहता है, तो उसको बिल्डअप करने के लिए वहाँ पे जिम करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए वहाँ जिम भी है। ऐसा नहीं कि ऐसा नहीं कि वहाँ पे वो रिजॉर्ट खोले हुए कि जाके मस्ती कीजिए, जिम स्विमिंग ये सब नहीं, ऐसी बात नहीं है। मास को मेंटेन करने के लिए वहाँ पे जिम खोला गया है। और एक 360 व्यू देख सकते हैं आप, यहाँ पे 360 व्यू है, ये आपका जिम है, एक्सरसाइज कर रहे हैं वहाँ के साइंटिस्ट लोग। जो वहाँ स्पेस स्टेशन है वहाँ एक तरीके से कह लीजिए कि आ, कुछ दिनों के लिए कोई साइंटिस्ट जाते हैं, वहाँ रहते हैं, फिर वो वापस आते हैं, उनके जगह पे कोई दूसरे साइंटिस्ट जाते हैं।
2000 में, सन 2000 में nasa ने ये स्पेस स्टेशन लॉन्च किया था। आज के समय में सारे देश अपना अपना से स्पेस स्टेशन बनाने में लगे हुए हैं। भारत भी 2035 तक अपना स्पेस स्टेशन बना लेगा, तो भारत भी स्पेस में जाकर के वहाँ रिसर्च कर सकता है। अब वहाँ क्या रिसर्च करेंगे, तो वहाँ रिसर्च करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं कि स्पेस में हमारे प्लांट्स कैसे रिएक्ट करते हैं, हमारे सेल कैसे रिएक्ट करते हैं, मिट्टी कैसे रिएक्ट करती है, मतलब अनगिनत चीज़ें हैं स्पेस में रिसर्च करने के लिए, क्योंकि आने वाला समय हमारे दूसरे प्लेनेट पे ही बीतने वाला है। ये हम लोग मान ले जितना जल्दी उतना सही होगा, क्योंकि पृथ्वी पे अब रिसोर्सेज धीरे-धीरे खत्म हो रहे हैं। तो आने वाले समय में हम लोग चांद पे, मंगल ग्रह पे, क्योंकि जो स्पेसएक्स है, एलोन मस्क साहब की कंपनी, वो मार्स पे सिटी प्लानिंग कर रही है, 2040 तक उसको वहाँ लोगों को बसाना शुरू कर देगी। तो सोच लीजिए हम लोग बहुत ही करीब हैं दूसरे प्लेनेट पे रहने के लिए। हम लोग इतनी टेक्नोलॉजी देख चुके हैं अपने आसपास, अब यही एकमात्र टेक्नोलॉजी है जो कि हम लोगों को देखनी बाकी है। आने वाला जनरेशन के लिए यही चीज नया होने वाला है। हम लोग के लिए बाकी सारी टेक्नोलॉजी अब पुरानी हो चुकी है। मोबाइल, इंटरनेट, वीडियो कॉल सब हमारे लिए पुराना हो चुका है। नई टेक्नोलॉजी यही होगी कि हम लोग आए दिन चांद पे जा सकेंगे, आए दिन मंगल ग्रह पे जा सकेंगे। किसी को घूमने जाना है तो कहेगा चलो आज चांद पे घूम के आते हैं, छुट्टी मनाने। गर्मी के छुट्टी में लोग जो है नानी घर जाते थे और नानी घर से चांद देखते थे। अब गर्मी के छुट्टी में चांद पे जाएंगे और वहां से अपना नानी घर देखेंगे। यही होने वाला है आने वाले समय में। तो अच्छी बात भी है, तकनीक आगे बढ़ रही है, तो इसमें कोई खराबी नहीं है। और अगर देखिए स्पेस स्टेशन में, तो जो वहाँ पे जितने भी साइंटिस्ट लोग रहते हैं उनके रहने की व्यवस्था भी सही तरीके से की गई। उनके पीने के पानी पीने के लिए वहाँ पे फिल्टर लगाया गया, उनके यूरिन को फिल्टर करके उससे पानी बनाया जाता है। फिर वो जो सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं, तो उसमें ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, जो सांस छोड़ा जाता है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होती है, लेकिन उसमें ऑक्सीजन की भी मात्रा होती है। तो उस छोड़े हुए सांस को भी वहाँ ऑब्जर्व जो है एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और उसको एब्जॉर्ब करके उसमें से ऑक्सीजन को सेपरेट कर लिया जाता है और उस ऑक्सीजन को वापस से रीयूज किया जाता है। उसके बाद जो हम लोग सांस छोड़ते हैं उसमें कुछ मॉइस्चर भी होता है, उस मॉइस्चर को भी एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, उसको पानी के तरह ट्रीट करते हैं और यूज करते हैं वहाँ पे। तो मतलब बहुत ही साइंटिफिक तरीके से वहाँ लोग अपना जीवन जीते हैं। और आए दिन एक टीम आती है, एक टीम जाती है, एक टीम आती है, एक टीम जाती है, तो इस तरीके से वहाँ काम चलता है। ऐसा नहीं है कि कोई एक आदमी गया और वहाँ कंटिन्यूसली रह रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और Sunita Williams और बैरी विलमोर भी स्पेस में फंस गए हैं, तो ऐसा नहीं कि वहाँ बैठ के बोर हो रहे हैं कि क्या करें नहीं करें, वो लोग भी रिसर्च का हिस्सा बने हुए हैं वहाँ जा कर के। Sunita Williams बहुत ही होशियार साइंटिस्ट हैं, तो वो भी वहाँ के हिस्सा बन गई हैं। हालांकि उन लोग जो, जब प्लानिंग था 8 दिनों का, तो सारा चीज़ वो अपने लिए आठ दिन के लिए ही लेकर के गए थे, लेकिन अब वहाँ चूंकि वो रुक गए हैं तो उनके लिए सारी चीज़ें वापस यहाँ से भेजी गई हैं, कपड़ा लता और भी जो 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 है बेसिक नीड्स होते हैं वो भेजा गया है स्पेसएक्स के स्टार लाइनर से, क्योंकि जो बोइंग का था वो तो जो एकदम से ढक्कन निकला उसका कोई उपाय नहीं हो सकता है, तो स्पेसएक्स के स्टार लाइनर से बाकी के ज़रूरी की चीज़ें भेजी गई हैं। फिर कुछ दिनों में Sunita Williams और बैरी विलमोर के साथ बाकी जो भी उनके साथी साइंटिस्ट हैं वो लोग भी वापस आएंगे और ये लोग भी जो है दूसरा टीम यहाँ से भेज दिया जाएगा। तो इस तरीके से Sunita Williams से रिलेटेड न्यूज अब सोशल मीडिया पे बहुत चल रहा था, उनके बारे में कोई बात नहीं कर रहा, कोई बता नहीं रहा। तो ऐसा नहीं कि वहाँ फंस रही है तो उनका जान को खतरा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वह बिल्कुल आराम से वहाँ रह रही हैं, रिसर्च कर रही हैं। जब वो जो है वो टीम वापस आएगी तो उसके साथ वो भी वापस आ जाएंगी। हालांकि प्लानिंग नहीं था उनका वहाँ रहने का, लेकिन अभी वो उसी, उसी में स्पेस स्टेशन में ही रुकी हैं, रिसर्च कर रही हैं। तो उम्मीद है आपको Sunita Williams से जुड़ा हुआ जो भी न्यूज़ है वो इस वीडियो में मिल गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आए दिन हम ऐसे न्यूज़ आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। तो चलिए तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद, जय हिंद।